हेलो फ्रेंड्स असलाम वालेकुम कोटा के बकरा चेनल में आपका स्वागत है कि एक और नई वीडियो के साथ जो की वईद भाई के फार्म से हैं मैं आपको वईद भाई का शोग बता रहा हूं यह जो आप नसल देख रहे हैं जमना परी हंसा जिसे बोलते हैं पीवर जमना कि आठ मैने का है माशाला बहुत ही एक रिस्व भगरा है और एक छोटा मेल जो आप देख रहे हैं यह 6 मैने की एज पर है पिवर हंसा जमना परी जिसे बोलते हैं यह वाईद भाई के फार्म पर है और वाईद भाई का शोग भी है जिस तरीके सा आप देख रहा है कितनी स्वेर नसल है अब काफी मेहंगी यह नसल मिलती है फिर भी वहीद भाई शोक है शोक के लिए पालते हैं तो वहीद भाई से कुछ इस नसल के बारे में पूछेंगे और मैं आपको बता दू यह बकरे सेल के लिए नहीं है यह आपको इनकी क्वालिटी बता रहा हूं कि कोटा में भी एसे एसे भकरों के शोक करने वाले रहते हैं वहीद भाई तो थोड़ा में आप बताई यह नसल के बारे में यह नसल बार से ही लानी पड़ती है तो आप नसल देख रहे हैं और यह पट जो बता रहा हूं में आपको यह तीन यह चार मेंने ग्याबन है शायद लोडेड है यह बकरी बहुत ही खूबसुरत यह जमना परी जिसे ओरिजिनल जमना परी बोलते हैं आप देख रहे हैं बहुत ही खूबसुरत शो के वईद भाई का माशालला बहुत ही खूबसुरत क्वालिटी के जानबर यह रखते हैं तो भाई लोग अगर कोटा नसल के लिए भी आपको कोई बकरा चाहिए हो तो यह अवेलेबल करा देते हैं वेसे बकरे कुछ सेल के लिए नहीं है लेकिन कुछ कोटा है इनके पास जो कि आपको मैं बता दूँगा इंशालला इनसे कोंटेक्ट करें और 12 महीने यह बकरे अ पाल्टियों को बार की पाल्टि को अगर कुछ कोटा नसल के बकरे चाहिए तो आप अवेलेबल करा देंगे लोग एक वीडियो एक और बनाओंगा मिनका खसी लोड का वैसे ही आपको कोई सी भी नसल का बकरा हो आल इंडिया भी ट्रांसपोर्ट कर देते हैं तो सलाम अले तीन महीने की लोडेड़े और दो दाथ पर यह बकरी आप इसकी हाइड और लेंद देख चार दाथ हैं माशालला बहुत ही फूसरत प्वालर्टियों सलाम अलेकुम